थेले वाले ने कूड़े के धेर से उठाया था इस लड़की को 25 साल बाद लड़की ने चुकाया इस तरह हैसान नमस्कार दोस्तों, जिनकी कब कौन सा करवट बदल दे किसी को कुछ नहीं पता जिनकी कभी कूड़े के धेर में बिलगती है तो कभी आसमान में उड़ने लगती है दोस्तों, इनसान बनाया ही गया है इनसान की मदद करने के लिए किंतु को यह अपना करतव्य निभाता है तो कोई पीछे हट जाता है आज की घटना कुछ ऐसी ही है सोमवार का दिन था सोबरन अपना सबजी का ठेला लेकर घर आ रहा था थोड़ी दूर चलने पर उसे जाड़ियों से एक बच्चे की रोने की आबाज सुनाई दी सोबरन ने आपना ठेला रोंका और उस तरफ जाकर जाड़ियों में देखा तो उसके होश उड़ गए एक मासूम बच्ची कूँ अडे के धेर पर पड़ी बिलक बिलक कर रो रही थी सोबरन ने इधर उधर देखा और जब कोई नहीं दिखाई दिया तो उसने उसे गोद में उठा लिया सोबरन ने देखा कि वो एक खुबसूरत लड़की है सोबरन उसे अपने घर ले आया सोबरन की उस समय उमरतीस वर्ष थी और उसकी शादी भी नहीं हुई थी जहां सोबरन रोजी रोटी के लिए अपना सबजी का ठेला चलाता था. उसी समय यह लड़की सोबरन को मिली थी. सोबरन ने कठिन मेहनत कर उसे अपनी बेटी की तरह पाला और उस लड़की का नाम रखा जियोती. सोबरन दिन और रात मेहनत कर अपनी बेटी को पढ़ाता और किसी भर चीज की कमी महसूस नहीं होने देता. खुद एक बार भूखा सो जाता किन्तु अपनी बेटी को कभी किसी चीज की कमी नहीं होने देता. सोबरन ने 2013 में कम्प्यूटर साइंस से सनातक कराया और इसके बाद जियोती तयारी में जुड़ गई. इसके बाद 2014 में जियोती ने आसाम लोक सेवा आयोग से PCS की परीक्षा में काम्याभी हासल की और रूर से आयकर सहायक आयुक्त के पद पर पोस्टिंग दी गई. सोबरन अपनी बेटी को देखकर आसुओं से भीग गया क्योंकि उसकी बेटी ने उसके सभी सपने पूरे कर दिये. आज जियोती अपने पिता को साथ रखती है और उनकी हर ख्वाहिस को पूरी करती है. सोबरन कहता है मैंने कूरे से लड़की नहीं एकीरा उठाया था जो आज हमारी बुरापे की लाठी बन गया. आज सोबरन अपने आपको धन्य समझता है.